हर बार हुआ पाइलिट के साथ धोखा खीचतान तो चुनाओं के नतीजों के साथ ही शुरू हो गई थी दरसल रायस्थाइन की ये कहानी शुरू होती है 2018 के विधान सभा चुनाओं से कॉंग्रेस ने सचिन पाइलेट के अगवाई में ये चुनाओ लड़ा था और सचिन पाइलेट को रायस्थान के डिप्टी सीम के बद से संतुष्ट करना पड़ा उस वक्त भी कहा गया था कि सचिन पाइलेट के साथ अन्याय हुआ है लेकिन शायद ये कहे जाने के आवाज आला कमान के कानों तक नहीं पहुँची अला कि तब पाइलेट और गहलोद दोनों ने अपनी जिम्मेदारी संभाली लेकिन अंदर खाने दरार पड़ चुकी थी राजनीतिक गलियारों में तब ये भी कहा गया था कि राइस्तान में गहलोद की और मद्वरदेश में कमलनात की सरकार ज्यादा दिन नहीं चलेगी हुआ भी कुछ ऐसा ही दरसल सिंधिया ने तो बगावत करके भाजपा जोयन कर ली और अब केंद्रिय मंत्री भी है पाइलेट ने भी कई बार बागी सूर अपनाए लेकिन वो हमेशा फेल हो गया उन्हें हर बार मना तो लिया गया लेकिन तरार तब भी बनी रही दो साल बाद 2020 में बगावत के बाद पाइलेट की सरकार से भी छुटी हो गई कॉंग्रिस कही के इक बड़े नेता की ओर से सचिन पाइलेट को ये नसीहत दी गए कि उनके पास आगे मौका है सचिन पाइलेट मान चुके थे और दो साल बाद जब एक बार फिर गहलोत का नाम पार्टी एक दिख्ष के लिए आया तो उन्हें लगा शायद अब वो गड़ी आने वाली है ऐसा लग रहा था कि राजिक के पाइलेट वो अब जल्दी बन जाएंगे लेकिन एक बार फिर रायस्थान की सियासी मौसम खराख हो गया सचिन पाइलेट को सीम बनने से रूखने वाले लोगों ने हमेशा यही कहा है कि पाइलेट के पास आके मौका है अब जब लग रहा था कि सचिन पाइलेट रायस्थान के मुखे मंतरी बन जाएंगे और आला कमान भी इसी ओर इशारा कर रहा था लेकिन अशोग गहलोत कुरसी छोड़ने को राजी नहीं हो रहे है और अगर हो भी रहे हैं तो कई शर्तों के साथ ऐसे में यह बात फिर कही जाने लगी है कि पाइलेट के साथ तब भी अन्याय हुआ था और अब भी हो रहा है